सुधांशु जी, सबसे पहले आपके साथ शुरुआत करते हूं क्योंकि महाराष्ट्र के ही मद्देनजर ये पूरा बवाल है और मल्लिकार्जुन खड़गे साहब कह रहे हैं कि मोदी जी और शाह जी के घर में सारे EVM रखवा दो, अहमदाबाद में कुछ गोडाउन है तो वहां रखवा दो, बैलेट पेपर से। अब कांग्रेस पार्टी यात्रा निकालेगी, ballot paper yatra, कि बैलेट पेपर से चुनाव हो।
देखिए, आज अंजना जी एक धारणा बन गई थी 2014 में हमारी सरकार बनने से पहले, और अभी भी यह धारणा समाज में राजनीतिक क्षेत्र के लोगों के लिए बनी हुई है कि इनकी बातों की विश्वसनीयता नहीं होती। There is a crisis of credibility for political class, जिसको मोदी जी ने आकर रेस्टोर किया है। और यह हर मुद्दे पे, मतलब ये किसी राजनीतिक मुद्दे पे तो यू टर्न फट से ले जाते हैं, सैद्धांतिक मुद्दे पे यू टर्न ले जाते हैं, मतलब चाहे वो कास्ट सेंसस हो चाहे धारा 370 हो, हम लोग कभी नहीं लेते। तो आज वो क्राइसिस ऑफ क्रेडिबिलिटी के सिंबल बन गए हैं अपोजिशन पार्टी। तो इस ढंग की बचकानी बात करने का प्रयास करना, और अगर आप गंभीर हैं तो मैं सिर्फ जनता के सामने यह पक्ष रखना चाहता हूं, देश के इतिहास में सबसे बड़ी विक्ट्री किसको मिली है? आम आदमी पार्टी को 70 में 67 सीट, 96% सीटें भारत के इतिहास में किसी को नहीं मिली। दूसरी बार उन्हें मिली 63 सीट्स, 90% सीट्स, तो खट से जाके ले लिया। पंजाब में इतनी बड़ी विक्ट्री खट से ले लिया। मैं दर्शकों को याद दिलाना चाहता हूं, चौधरी देवीलाल जी जीते थे तो 90 में 84 सीटें जीते थे हरियाणा में। एनटी रामाराव लेट नाइंटीज में जब जीते हैं तो कितनी ह्यूज विक्ट्री थी जिसकी कोई हद नहीं थी। अभय दुबे जी को याद होगा, इनकी सरकार थी 2010 में हम बिहार में जीते हैं, 243 में 210 सीटें जदयू भाजपा जीती थी। महोदय, वास्तविकता में यह समझिए कि हार के कारण क्या थे। ये मुझे लगता है जो पुराने जमाने में शहजादे और लोग, बादशाह लोग होते थे, जो ये मान के चलते थे कि हमसे गलती हो ही नहीं सकती, उनके लिए यह समस्या आती है। और मैं एक और भी फैक्ट कहना चाहूंगा जो मैं पहले बोल चुका हूं, दो पॉइंट सिर्फ है। अब आप उत्तर से दक्षिण तक चलिए, देश की जनता देखती है कि कश्मीर में EVM ने अच्छा काम किया, पंजाब में अच्छा काम किया, हरियाणा में खराब काम किया, हिमाचल में अच्छा काम किया, उत्तराखंड में खराब काम किया, दिल्ली में अच्छा काम किया, उत्तर प्रदेश में खराब काम किया, राजस्थान में 2018 में अच्छा काम किया, 2023 में गड़बड़ काम किया, फिर क्या बताएं गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश बहुत खराब काम किया, मगर तेलंगाना में, कर्नाटक में और तमिलनाडु में बहुत अच्छा काम किया, फिर बंगाल में अच्छा काम किया, फिर असम में खराब काम किया। मुझे लगता है पूरे देश के मानचित्र को देखने के बाद देश को पप्पू समझने की धारणा छोड़ देनी चाहिए। देश की जनता विवेकशील है, उसके बारे में ऐसी धारणा नहीं बनानी चाहिए। और दूसरा मैं फैक्ट रखना चाहता हूं, EVM की क्या बात है, जब से चुनाव की प्रक्रियाएं ट्रांसपेरेंट हुई हैं तब से कांग्रेस मोहताज हो गई है। जब बैलेट से चुनाव होते थे और बैलेट वाले बैलेट बॉक्स लुटते थे, कभी EVM लुटने की खबर सुनी है? कभी मतपत्र बिखरे हुए दिखते थे, वो खबरें सुनी है उस जमाने में?
ठीक,
और चुनावी हिंसा कम हुई है, उसमें भी एक कारण यह है, क्योंकि याद करिए जब चुनावी हिंसा होती थी, जब वो, वो होता था तब तक कांग्रेस को बहुमत मिला।
हम्म,
वोटर आईडी कार्ड आया है उन्नीस सौ तिरानवे में, उसके बाद से कांग्रेस को कभी बहुमत नहीं मिला। सीसीटीवी फुटेज आए उसके बाद से कभी बहुमत नहीं मिला। अभी मैं देख रहा था आपके एनसीपी के नेता ये बोल रहे थे, मेरे भाई सीसीटीवी में दिखा दो, लोग करे पूरे गांव ने काम तो वोट डालने ही नहीं गए, तो सीसीटीवी में दिखना चाहिए नहीं वोट डालने गए। आप कह रहे हो ऐसा हुआ तो आज के डेट में मोबाइल है सबके पास। तो मेरा मानना है अपनी मॉरल डिफीट को टेक्निकल कवर में बचाने का यह प्रयास सफल नहीं होने वाला है।
ठीक है, ठीक।
यह आपकी नैतिक और राजनीतिक पराजय है।
अभय जी,
इसे तकनीकी आधार पर आप तिनके की ओट में पहाड़ नहीं छुपा सकते।
अभय जी आपके सामने कुछ नंबर्स रखते हैं, आप उसका जवाब दीजिएगा। 2004 में EVM के आने के बाद कुल एक सौ छप्पन विधानसभा चुनाव देश में हुए हैं, जिनमें से इक्यावन बार सबसे बड़ी पार्टी बदल गई है उस विधानसभा चुनाव में। लोकसभा चुनाव पांच हुए हैं, जिसमें तीन बार बीजेपी और दो बार कांग्रेस की सरकार आई है। हम आपको यह भी बता रहे हैं कि Supreme Court ने क्या कहा है, क्योंकि Supreme Court ने पीआईएल में यही कहा, यही बात कही कि ये जब आपके हक में फैसला आता है आप लोग चुप हो जाते हैं। यही चंद्रबाबू नायडू साहब थे, जब उनके खिलाफ फैसला आया तो वो सवाल खड़े कर रहे थे, फिर उनके हक में आया तो चुप हो गए। अब दूसरी तरफ जितेंद्र आव्हाड साहब खुद कह रहे हैं कि देखिए कर्नाटक में चुनाव आया तो हम लोग खुश हो गए, ये हो गए, अब फिर गड़बड़ आ गया है ऐसा। सवाल ये है कि आप दो तरफा स्टैंड नहीं ले सकते हैं, क्योंकि अगर आप लेंगे तो फिर जनता आप पर शक करेगी। अभय जी,
Anjana ji, electronically vote manipulation EVM का अर्थ है। भारतीय जनता पार्टी सत्ता की सुहागिन बने रहना चाहती है। विवाह कर लिया क्या EVM से साहब आपने? आपने कहा कि बूथ लूटे जाते थे। सुधांशु त्रिवेदी जी, बूथ लूटे जाते थे तब जग जाहिर हो जाता था, जब वो बैलेट पेपर से होता था कि बूथ लूट लिए। अभी तो EVM से वोट लूट लिए, सत्ता लूट ली आप लोगों ने। सवाल उस बात का है सुधांशु त्रिवेदी जी, मैं सिर्फ तीन सवाल देश के सामने रखना चाहता हूं और साहस हो तो इन प्रश्नों का जवाब दीजिएगा। 2019 का लोकसभा का चुनाव था। एक इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने एक ऐप बनाया, माय वोटर टर्नआउट ऐप। एक बोले लाइव आप तो रियल टाइम डेटा लीजिए, इधर कंस्टिट्यूएंसी में वोट डला और आपको पता लग जाएगा कितने वोट डले। छह लगातार छह जो वोट हुए वहां सत्र में, उसके डिस्प्ले किया उन्होंने। सातवें से उन्होंने सिर्फ वोट परसेंटेज डाला और बाकी छह के छह हटा दिए। क्यों हटा दिए? तो एक एडीआर एक, एक संस्था है जो डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स के लिए काम करती है, उसने Supreme Court में एक मुकदमा लगाया। उसने कहा कि साहब एक गंभीर घटना हो गई इस देश के लोकतंत्र के साथ। उन्होंने कहा है कि the master summary of 542 constituency, उन्होंने कहा कि 542 जो संसदीय क्षेत्र हैं उसमें से तीन संसदीय क्षेत्रों में ऐसा हुआ है कि वोटर टर्नआउट और गिने हुए वोटों में बड़ा भारी अंतर आ गया। और बड़ा भारी कितना, एक वोट से लेकर एक लाख वोट तक का अंतर आ गया। और कंस्टिट्यूएंसी के नाम दिए कि जिसने जिनको जीती हुई कंस्टिट्यूएंसी बताया है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में, वहां पर सच्चाई ये है कि जो वोट कास्ट और वोट गिने गए हैं वो हार जीत के अंतर से भी बड़े हैं। तो ये देश के सामने ये जवाब दीजिए कि क्यों ऐसी घटना हुई। दूसरी घटना हमने हरियाणा की दर्ज कराई थी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को। हमने कहा कि साहब 20 स्थान ऐसे निकले प्रामाणिक रूप से जिनमें बैटरी 99% है। यह कैसे संभव हो सकता है कि बैटरी 99% हो? हमने तीसरा जिम्मेदारी से यह बात कही कि वो भिंड में 2017 में हो या कासरगोड केरला में हो, यह कैसे संभव है कि मॉक टेस्ट में आप बटन कोई दबाइए कमल का फूल निकलता है या एक्स्ट्रा पर्चियां कमल के फूल की निकलती। इसका अर्थ यह है कि जो मशीन प्रोग्रामेबल है उसमें मैनिपुलेशन किया जा सकता है कि वोट किसी को दो और पड़ेगा किसी को, डिस्प्ले में वही दिखाई देगा जो आपने वोट कास्ट किया है। एलन मस्क ने बाकायदा एक स्पीच दिए, उसने कहा कि टेक्नोलॉजी के मामले में मुझसे बेहतर कोई नहीं जानता, ये EVM को तुरंत हटा देना चाहिए, जहां भी प्रयुक्त की जाती है EVM का उपयोग करना बंद कर देना चाहिए। मेरे इन तीन सवालों के जवाब आज इस कार्यक्रम में आपको देने पड़ेंगे। और एक और बता दूं मैं आपको बात, जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने रिप्लाई, एक सेकंड
एलॉन मस्क पर अगर आप अपनी दलीलों को पेश करेंगे, एक सेकंड अभय जी, एलॉन मस्क पे अगर अपनी दलीलों को पेश करेंगे तो उनका हाल का ट्वीट वो भी देख लीजिए, जिसमें वो भारत की, किसी ने ट्वीट किया था कि भारत में देखिए कितने जल्दी से तमाम वोट्स काउंट कर लिए जा रहे हैं, तो उन्होंने उस पर अप्रूवल भी अपना दिया था। तो एलॉन मस्क तो एक दिन कुछ कहते हैं और उनके बाद पर आप कैसे मतलब पूरी अपनी दलील को पेश करेंगे?
अंजना बहुत अच्छा, नहीं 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 बिल्कुल नहीं, मुझे मुझे मुझे
अभय जी सुनिए ना, कोर्ट ने क्या कहा है, मैं तो आपको वर्डिक्ट सुनाना चाहती हूँ। और ये भी नहीं है जो पीआईएल पर बीते दिन कहा है दोनों ही जस्टिस ने, जिसमें जस्टिस विक्रम नाथ हैं, पीबी वराले हैं, जिन्होंने कहा जब नायडू या रेड्डी हारते हैं तो कहते हैं EVM से छेड़छाड़ की गई, जीतने पर कुछ नहीं कहते, इसे कैसे देखा जाए। मैं तो आपको असल जो पूरा मामले की सुनवाई हुई जिसमें तमाम पार्टियों ने आप लोगों के पक्ष की तरफ से दलील रखी गई। देखिए जनता में अफवाह नहीं फैलनी चाहिए। एक सेकंड सुधांशु जी, 26 अप्रैल 2024 का Supreme Court का आदेश जिसमें उन्होंने ये कहा था कि जिन्हें शक है वो राजनीतिक पार्टियां EVM की जांच करवा सकते हैं, सात दिन के भीतर शिकायत दीजिए।
नहीं नहीं
किसी भी लोकसभा क्षेत्र में शामिल विधानसभा क्षेत्रवार की टोटल EVM में से पांच फीसदी मशीनों की जांच हो सकेगी। पांच फीसदी EVM को शिकायत करने वाला प्रत्याशी या उसका प्रतिनिधित्व चुनेगा और फिर वीवीपैट से उसका मिलान होगा। ये प्रक्रिया का पालन हो रहा है। इस ये रास्ता क्यों नहीं अपनाते हैं आप लोग? असल रास्ता तो ये है ना जी।
अंजना जी, आप मुझे पता था कि आप जैसी विद्वान पत्रकार ये क्रॉस क्वेश्चन जरूर करेगी एलन मस्क का।
एलन मस्क साहब ने जिस कॉन्टेस्ट में कहा है ना, ये भारतीय जनता पार्टी झूठ फैला रही है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने एक सॉफ्टवेयर बनाया है, इनकोर। उस सॉफ्टवेयर के माध्यम से जो टेबुलेशन है वो इतनी फास्ट हो गया, उस पर एलन मस्क ने रिप्लाई किया है। एलन मस्क ने दोहरा व्यवहार नहीं किया। एक बात बता दूं, मैं ये पूछना चाहता हूं, क्यों साहब एकमात्र भारतीय जनता पार्टी और विपक्ष सत्ताधारी दल है जिनको यह आपत्ति नहीं होती कि 11 दिन बाद वोट परसेंटेज अपडेट करते हैं और साथ साथ 8-8 परसेंट वोट बढ़ जाता है। मेरे पास पूरी की पूरी लिस्ट है, 9 और 10-10 प्रतिशत भी वोट परसेंटेज बढ़ा है अपडेट करने में 8-8 9-9 दिन बाद। क्यों ये संभव हो रहा है, हम जानना चाहते हैं। चलिए आप ये करा लेते कि 10 जगह करा कर देखिए, चलिए इसी महाराष्ट्र में 10 जगह बैलेट से करा के देखिए, पर्चियां निकाल करके आपको पता लग जाएगा दूध का दूध और पानी का पानी कि मतदाता मत किसको दे रहा है और कैसे इस सत्ता का हरण किया जा रहा है भारतीय जनता पार्टी के द्वारा। और मैं बता दूं, एडीआर की उस याचिका पर डिस्पोज ऑफ किया Supreme Court ने, क्या कहकर, टेक्निकल ग्राउंड पर नहीं कि ऐसी बहुत सारी पिटीशन लगी हुई है उनका कॉग्निसेंस हम ले रहे हैं और ये डिस्पोज ऑफ कर दी। इतनी बड़ी डिस्क्रिपेंसी, इतने बड़ा विरोधाभास बताया कि वोट जो डाले गए और वोट काउंट किए गए उसमें इतना बड़ा अंतर है, तो ये कैसे संभव होता है? करा कर देखिए बैलेट से आप वोट, सब दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा।
जवाब दीजिए, अब जवाब दीजिए सुधांशु जी, जवाब दीजिए। और सवाल इसके बाद आ रही हूं सुजी बेंचा। सवाल ये है ना, सवाल ये है कि देखिए ये चुनाव आयोग है
देखिए हाँ जी, मुझे लग बस संक्षेप में जी
और मतलब उसी पर पूरा लोकतंत्र है, और इस तरह के ये जो दो तीन प्रश्न है, 99% बैटरी अचानक कैसे उसमें दिखाई दे रहा है, ये जितने पड़ रहे वोट उससे ज्यादा गिनती काउंट्स की कैसे हो रही है, ये अगर हो रहा है, इन दो प्रश्नों के सीधे जवाब दीजिए। और वो बार बार यही पूछते हैं कि EVM के खिलाफ आप एक वक्त पर बोलते थे, अब उसी EVM को आप डिफेंड क्यों करते हैं? उन्होंने पूछा कि शादी हो गई है क्या?
नहीं, देखिए हम लोग डिफेंड नहीं कर रहे हैं, हम बहुत स्पष्ट बात बता रहे हैं। इस प्रकार के अनर्गल आधारहीन आरोप नहीं लगाने चाहिए। मैं दर्शकों के ज्ञान के लिए बता रहा हूं, हर पोलिंग बूथ के ऊपर हर उम्मीदवार का एजेंट होता है। जब पोलिंग समाप्त होती है तो बाकायदा उनको नंबर दिया जाता है, दिखाया जाता है कि इतने वोट पड़े और उस पर सबके सिग्नेचर करे जाते हैं, सील सबके सामने होता है। तो आप कह रहे हैं कि साहब नंबर जो है वो वो बढ़ गए, तो आपके पोलिंग बूथ पे आपके एजेंट्स ने नहीं देखे थे, उनको जोड़ करके आपको बता देना चाहिए था। अब दूसरी मैं टेक्निकल बात एक और आप समझिए अंजना जी, अखिलेश यादव जी कह रहे हैं कि EVM की वजह से नहीं हारे हैं, वो तो पुलिस के प्रयोग की वजह से हारे हैं। अद्भुत तर्क देखिए इंडी गठबंधन वालों का। यूपी में पुलिस का दुरुपयोग होने के कारण हारे हैं और महाराष्ट्र में EVM का दुरुपयोग होने के कारण हारे हैं। और यदि कांग्रेस पार्टी और अभय जी को इतनी समस्या है तो मैं इनसे विनम्रता से कहना चाहता हूं, क्यों आप कह रहे हैं महाराष्ट्र की दस कॉन्स्टिट्यूएंसी में आपकी झारखंड और कश्मीर की सरकार इस्तीफा दे दे और कहे कि दोबारा चुनाव होना चाहिए और वो भी बैलेट से होना चाहिए, उसके बगैर हम सत्ता नहीं लेंगे। यही तो समस्या है।
अभय जी, अभय जी इसका एक जवाब।
आप झारखंड में डिसाइसिवली जीते हैं और हम अच्छे खासे मंत्र से हारे हैं और उसके बाद आप करें दे दीजिए इस्तीफा और कहिए कि दोबारा चुनाव होना चाहिए बैलेट से।
झारखंड में एकदम स्पष्ट जनादेश आपके पक्ष में गया है। झारखंड में धांधली हुई है कि नहीं?
अंजना जी देखिए, मैं एक, एक और जवाब दे दूं जो देश के सामने अब तक नहीं आया, वो बहुत जरूरी है। मुझे लगा था सुधांशु जी पूछेंगे और मैं उसका प्रति उत्तर दूंगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने वो 99% बैटरी का क्या जवाब दिया जानती हैं? कि अल्कलाइन बैटरी है वो, उसमें वोल्टेज जब 8 से 7.4 के बीच में रहेगा तब वो 99 ही प्रदर्शित करेगी। बोले बहुत अच्छी बैटरी है और ऑप्टिमल वर्किंग करती, ये भी लिख दिया साथ में। मतलब देखिए खुद ही पर कितना बड़ा आरोप लगा दिया। उन्होंने कहा 8 से 7.4 वोल्टेज रहता है जब उसका वर्किंग ऑप्टिमल, मतलब अच्छा वर्किंग होता है, और 7.4 का वोल्टेज के बाद नीचे चला जाएगा तो वो एक्चुअल परसेंटेज बैटरी का बताएगा। इसका मतलब है वो वो अच्छी काम नहीं कर रही है बैटरियां उस EVM की, मतलब वो कहीं ना कहीं उसमें खामियां हैं। और ये किसने डिस्प्ले सेट किया साहब 99% का? आमतौर पर तो ऐसा डिस्प्ले सेट नहीं होता। बैटरी से उस एलसीडी डिस्प्ले का कोई लेना देना नहीं है। एलसीडी डिस्प्ले अलग कंपनी बनाकर उस बैटरी के सेंसर के साथ लगाती है।
ठीक है, बैटरी पर जवाब दीजिए सुधांशु जी, मैं आ रही हूं, बाकी अब आशुतोष भी जुड़ गए।
तो ये मैनिपुलेशन आपने क्यों किया? दूसरा, दूसरा एक एक मिनट,
सुधांशु जी छोटा सा, अच्छा ठीक है, एक और पॉइंट है, जल्दी से अभय जी।
हाँ जी, आपने जो कहा है उनकी उन राज्यों में, उन राज्यों में हमको तकलीफ नहीं है, तो जहां मैनिपुलेशन होगा वहीं तो हम बता रहे हैं, आप तो कराइए ना सबकी।
बस एक लाइन
मैं हम कहां कह रहे हैं कि उन राज्यों में जहां जीत गए हम, सुनिए ना, हम उन उन राज्यों में उन राज्य उन सुनिए ना, हम क्या कह रहे हैं, हम
उन राज्यों में नहीं, उन राज्यों में नहीं, अभय जी को दिखाइए मेरे साथ। अभय जी, अभय जी, अभय जी, झारखंड में धांधली हुई या नहीं हुई, या सिर्फ महाराष्ट्र में हुई, हाँ या ना?
मैं क्या अंजना जी मैं क्या कह रहा हूं, इसका निराकरण एक ही है। हम नहीं कह रहे हैं कि झारखंड में EVM से कराओ, हम तो कह रहे हैं झारखंड में भी बैलेट पेपर यूज करो, महाराष्ट्र में भी करो, कर्नाटका में भी करो, तमिलनाडु में भी करो, पूरे देश में करो।
ठीक है, ठीक है।
हम कहां कह रहे हैं ऐसा कि जहां हम जीत रहे हैं वहां EVM का यूज करो।
अल्कलाइन बैटरी पर जो वॉट है, वोल्टेज है, वो कम होने पर, अल्कलाइन होने पर 99% दिखाना, इस पर आपने हाथ उठाया था तो जवाब दीजिए। और वो कह रहे हैं कि हम तो हर जगह बैलेट पेपर की बात कर रहे हैं ना, तो उनका आशय यही है कि आप चुनकर कुछ राज्यों में धांधली कराते हो।
बस। आ, मैं संक्षेप में जवाब देता हूं। आ, अंजना जी, मुझे लगता है इस प्रकार के हास्यास्पद तर्क को देश की विवेकपूर्ण जनता समझती, मैं जवाब देना चाहता हूं। अब ये बैटरी के एक्सपर्ट हो गए। अंजना जी ऐसे बता रहे हैं जैसे इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग में पीएचडी करके आए हों कि साहब वो बैटरी का मटेरियल और बैटरी का वोल्टेज क्या होता है।
अरे साहब माफ करना
मैं देश को याद दिलाना चाहता हूं, सर आपने अपने टर्न पे बोलिए महोदय, आप तो सभ्यता से डिबेट करते हैं।
अंजना जी,
अब मैं बताना चाहता हूं ये वही पार्टी है जिसने कोविड वैक्सीन के समय में सेलुलर माइक्रोबायोलॉजी के एक्सपर्ट हो गई थी। ये वही पार्टी है कि जब कोविड वैक्सीन लड़ना लगना शुरू हुए तो उन्होंने कहा था इतने कम समय में तो इसका हमें यह बताइए कितने लोगों पर सर्वे किया गया, तब ये स्टैटिस्टिकल जानकारी के बहुत बड़े एक्सपर्ट हो गए थे। ये वही पार्टी है जिसने राम जन्मभूमि के समय कहा था कि मुहूर्त ठीक नहीं है, तब ये ज्योतिष के मुहूर्त मार्तंड हो गए थे। ये वही पार्टी है जिसने कि डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन के ऑपरेशन के बाद कहा था नहीं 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 आर्मी पे भरोसा नहीं है, ये मिलिट्री के एक्सपर्ट हो गए थे, फाइटिंग फोर्स के। ये बालाकोट स्ट्राइक के बाद ये एयरफोर्स से ज्यादा बड़े एक्सपर्ट हो गए थे। अरे भैया, आपकी एक्सपर्टीज पे कौन कह सकता? आप तो वो हैं जिन्होंने मुंबई की बात कर रहा हूं, छब्बीस ग्यारह का हमला आपकी पार्टी की सरकार कहती थी हाफिज सईद ने कराया और आपकी पार्टी के एक्सपर्ट्स कहते थे आरएसएस ने कराया। तो ये जो आओ राफेल के समय आप एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग के एक्सपर्ट हो गए थे। तो भाई इतना विविध ज्ञान, जो प्रतिभा संपन्न ज्ञान बगैर उन सब्जेक्ट्स को पढ़े हुए कांग्रेस के नेताओं को है, तो अब उसके लिए तो एक ही कहा जा सकता, फिर तो मन में वहम उत्पन्न होगा ही, क्योंकि आप बौद्धिक अपच के शिकार हैं। तो एक लाइन कहना चाहूंगा कि इसमें क्या रखा है, देखे है जो तू आन के पास, बदगुमा वहम की दारू नहीं लुकमान के पास। जैसे हमारे यहां सुषेण वैद्य माने जाते हैं, वैसे आ, मुस्लिम परंपरा में हकीम लुकमान माने जाते हैं। अगर वहम हो जाए तो हकीम लुकमान के पास भी नहीं, इसीलिए मैंने लुकमान का उदाहरण दिया।
ठीक है, छोटा सा जवाब सर, मैंने मेरे पास तीन मेहमान और हैं, आप दोनों की चलती रहेगी एकदम।
एक सेकंड बस, बिल्कुल एक, बिल्कुल एक क्षण,
आ रही हूं, आ रही हूं सुजी बहन, आ रही हूं, तुरंत आ रही।
एक, एक ही क्षण, एक ही क्षण। सुधांशु जी, आपके जितना विद्वान तो नहीं, लेकिन मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स में अपनी पढ़ाई की और मेरे post graduation MSc laser physics में किया है। दूसरी बात, आपके जितने विद्वान हो भी नहीं सकते, आपके जितने बड़े साइंटिस्ट हम हो पाएंगे क्या कि विमान को रडार से बादलों में छुपा दें, हम गटर की गैस से चाय बना लें। इतने विद्वत्ता हमारी नहीं है, इतने बड़े वैज्ञानिक नहीं है। मेरे तकनीकी सवालों का एक भी जवाब आपने नहीं दिया, क्योंकि आप कुछ छुपाना चाहते हैं और सत्ता लोकतंत्र को लूटना चाहते हैं। आप इन प्रश्नों के जवाब देकर जाइएगा जब तक डिबेट समाप्त।
ठीक है, चलिए।